क्या आपको पता है reddit पे एक कम्युनिटी है जिसका नाम है photoshop battles. अब जैसे फेसबुक पे फेसबुक के ग्रुप्स होते हैं, वैसे reddit पे कम्युनिटीज होती हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ इंटरेक्शन करते हैं। तो जैसे नाम से पता चलता है कि photoshop battles, तो एक बंदा वहाँ पे फोटो पोस्ट करेगा और उस फोटो को देख के हमें उससे कुछ क्रिएटिव बनाना पड़ता है या फिर कुछ अजीब सा। यहाँ पे कई लोग अपनी creativity चेक करते हैं। तो मैं ये फर्स्ट टाइम था, मैंने सोचा मैं भी अपनी creativity चेक करता हूँ। तो मैंने भी जाके वहाँ पे स्क्रोल डाउन किया उस ग्रुप में और मैंने देखा कि वहाँ पे कई इमेजेस थे, लेकिन मुझे टाइगर वाली पसंद आई क्योंकि बहुत सारे लोगों ने उसे अपवोट्स दिए थे। तो मेरा आर्ट कुछ इस तरीके से आया और आज हम एंड की वीडियो में भी देखेंगे कि लोगों ने किस किस तरीके के आर्ट बनाए हैं, बहुत फनी थे, चेक करना मत भूलना। आप भी जाके इस पे ट्राई कर सकते हो, खुद की creativity चेक करने का अच्छा तरीका है। सो यहाँ से photoshopbattles पे गया और यहाँ पे देख सकते हैं कैट, टाइगर, तो बहुत सारी इमेज है। इस पे ज़्यादा अपवोट्स मिले थे तो मैंने कहा यही सिलेक्ट करते हैं। और इस इमेज पे आप अगर एक बार टैप करोगे आप तो ये खुल जाएगी और इसे मैंने फिर कंट्रोल एस से सेव कर लिया नॉर्मली, ओके किसी भी। फिर मैंने स्प्लैश पे गया और मैंने पहले ही से मेरे दिमाग में एक आइडिया था कि ये जो टाइगर है ना तो इसके टंग यानी जीप को हम रोड से कनेक्ट करेंगे इस पिक्चर में। तो मैंने सबसे पहले लेसो टूल से नॉर्मल सिलेक्शन बना लिया और इसे ऑब्वियसली रोड में अलाइन कर लिया, रोड के सीधे में। अब आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे किया गया है कि मैं इसे अलाइन कर रहा हूँ, ठीक है। और मेरा प्लान है कि ये जो दो पेड़ दिख रहे हैं आगे, इन पेड़ के पीछे रखूँ ताकि इसे और रियलिस्टिक व्यू आए कि हाँ टाइगर इस पेड़ के पीछे है। That's all. फिर आप जीप देख सकते हैं, अब जीप को हमें कंबाइन करना है तो मैंने जीप की एक लेयर बना ली थी कॉपी करके इसे सिलेक्शन बना के और इसे बड़ा कर दिया था कंट्रोल टी दबा के सिलेक्ट ट्रांसफॉर्म करके। फिर मैंने थोड़ी ट्रांसपेरेंसी दी थी मास्क बना के कि हाँ यार कैसे कंबाइन कर सकते हैं हम रोड को। और यहाँ पे एक मेरा बड़ा आइडिया ये भी था कि ये जीप दिख रही है आपको, ये रेड थी, तो मैंने कहा रोड को भी रेड बना दिया जाए तो बहुत मजा आएगा, मज़ेदार लगेगा। मेरा मतलब है कि लाइक जीप से रोड बन रही है, ठीक है, रोड निकल रहा है, उसका इतना लंबा जीप है, टंग भी बोल सकते हैं, चलो हटाते हैं। तो फिर मैंने इसे रेड भी कलर कर दिया। इतना करने के बाद, रेड कलर करने के बाद और मैंने इसे स्मूथ बनाने के बाद यहाँ पे मैंने देखा कि यार ये किसी भी तरीके से जो टंग है ना वो ब्लेंड नहीं हो रही थी रोड से, यानी मैच नहीं हो रही थी। मैंने बहुत टेक्निक ट्राई की, मैंने मास्क बना के ग्रेडियंट टूल से ट्रांजिशन लिया, पर ये सब भी वर्क नहीं कर रहा था। तो एट the end मैंने कहा कि इसे बाद में देखते हैं। मैंने देखी अभी आप देख सकते हैं कि मैंने क्या कितना मैं ट्राई कर रहा हूँ ब्लेंड करने का, लेकिन कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा लग ही रहा है कि ब्लेंड नहीं है। तो फिर मैंने बीच में कैमरा और फिल्टर में जाके ग्रेन्स भी कम किए थे जो बैकग्राउंड इमेज में पहले ही से मिली थी। और एक चीज़ और है कि दोनों इमेज काफ़ी डिफरेंट है, आप देख सकते हैं। सो या ये चैलेंज था कि इन दोनों को ब्लेंड कैसे किया जाए। एट the end अच्छी बात ये थी कि इस बैटल में ये फन बैटल है, यानी मैंने देखा तो बहुत लोग सीरियस नहीं थे कि हाँ ये परफेक्ट इमेज ही चाहिए, वो सब अपनी creativity दिखाना चाह रहे थे। और मैंने इस इमेज में किया है क्या है कि मैंने टाइगर के नीचे से शेडोज बहुत ज़्यादा दिए हैं क्योंकि वो ऑब्वियसली बैठा नहीं दिखेगा इस पिक्चर में, ठीक है। तो मैंने वहाँ डार्क कर दिया है कुछ दिख ना पाए। और इतना करने के बाद जो हमने बैकग्राउंड इमेज ले रखी है जो रोड वाली, ये इमेज कुछ ज़्यादा कम कॉन्ट्रास्ट है तो मैंने इसे ब्लैक भी बनाया एक्स्ट्रा, ओके। और मेरा बेसिकली आइडिया क्या था कि टंग को यहाँ से ब्लेंड कर दूँ। मैंने फ्रिक्वेंसी सेपरेशन का यूज़ किया था ब्लेंड करने के लिए, यानी टेक्सचर छोड़ के नीचे से ब्लेंड कर दिया था, ओके।
आप देख सकते हैं वीडियो में फ्रिक्वेंसी सेपरेशन के ऊपर। और मैंने टाइगर को ऊपर से बहुत ज़्यादा लाइट दे दी थी, जैसे ऊपर से लाइट आ रही है ना, और नीचे से बहुत ज़्यादा डार्क बना दिया और रोड भी डार्क बना दिया। तो इससे लग क्या रहा है कि ऊपर से जो लाइट आ रही है टाइगर की, वो ब्लेंड कर रही है बैकग्राउंड से, ठीक है। मैंने कर्व्स का यूज़ किया था इसके लिए। और जो नीचे वाला रोड था उसको भी मैंने कर्व से नीचे डार्क किया था और ऊपर ज़्यादा ब्राइटनेस बढ़ा दी थी। एट द एंड दोनों की अच्छी बात ये थी कि पेड़ और टाइगर की स्किन का कलर सेम था, लेकिन यस सैचुरेशन और ल्यूमिनोसिटी में चेंज था। तो मैंने कैमरा और फिल्टर यूज़ किया था मैच करने के लिए। कैमरा और फिल्टर में भी बहुत सारे एडजस्टमेंट होते हैं और मेरा प्लान ये था कि जो येलो कलर है, येलो ऑरेंजेस बोल सकते हैं, वो टाइगर की स्किन की और पेड़ की कलर सेम आए। फिर इतना करने के बाद मैंने कैमरा और फिल्टर से दोनों का कलर सेम कर दिया था। ओके, एट द एंड ये कलर ग्रेडिंग आपको सीखनी पड़ती है बस, और इसमें कुछ ज़्यादा मैंने रॉकेट साइंस नहीं लगाया है। इतना करने के बाद ये कुछ इस तरीके से पिक आई, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। हम्म, कमेंट करके बताइए आपको कैसी लगी। चलो हम देखते हैं कैसे यहाँ पे लोगों ने बनाए हैं। और तो यहाँ पे नीचे गया तो ये देखिए, ये तितली सी लग रही है, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव है। इसमें कुछ खास एडिटिंग नहीं है, लेकिन बंदे ने क्या क्रिएटिव बनाया है, देख सकते हैं आप। वाह, ये मुझे काफ़ी पसंद है, इसलिए इसको सबसे ज़्यादा वोट्स भी मिले थे, क्योंकि उसका क्रिएटिविटी बहुत ही अच्छी थी इस इमेज में। फिर नेक्स्ट इमेज में चलते हैं, देखते हैं लोगों ने और क्या बना रखा है। तो इसमें देख सकते हैं, ओके ये गोल्फ कोर्स है, ओके अच्छा, तो ये इस, इसके <laughs> ये टंग निकाला हुआ है, आई डोंट थिंक सो मुझे ज़्यादा ठीक है, अच्छा है, ओके हम्म नॉर्मल। अच्छा ये इस तरीके से आर्ट्स बनाए हुए, मुझे लगता है कोई भी ट्राई कर सकता है वहाँ जाके आर्ट्स बना के। ओके ये पीछे खड़ा है, अच्छा जीभ हटा दी गई इसकी, ओके रेडी है ये भी दौड़ने के लिए। ये थोड़ा सेंस बना रहा है, ठीक है, बहुत अच्छा लग रहा है भाई, ये तो सेंस बना रहा है। इसको देखते हैं, हम्म ये सबसे ज़्यादा पसंद आ रही है मुझे, ये मैच कर रहा है मैडम के साथ, वाह परफेक्टली यार, क्या मस्त वे बनाया गई ये, यस। एंड देन ये क्या है, ये डिस्टर्बिंग सा लग रहा है थोड़ा सा ना, मुझे नहीं लगा अच्छा लग रहा है डिस्टर्बिंग। आप कमेंट कर सकते हैं आपको क्या पसंद आया इसमें, तो आपको कौन सा पसंद है इन सब में से आर्ट्स आप कमेंट कर सकते हैं, और खुद की क्रिएटिविटी भी वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही था, आई होप मैं और नई वीडियोस लाने की कोशिश करूंगा आपके लिए, बट मिलते हैं, बाय।